आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो, उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ not more than two of the given people have to attend a wedding in the given same month portion में परसन गिवन अटेंड करते हैं wedding different month के same year में और हमें आपे date गिवन 11 and 24 date month person date है आपे 11 and 24 month है आपे January 11 and 24 next है यहां पर अपरेल date same रहेगी month change होंगी September December 11 and 24 now arrangement देखते है W has to attend a wedding on 11th of the month which has only 30 days W attend करेगा 11th date को जिस month में 30 days होंगी तो यहां पर अपरेल है and September जिस में 30 days होते है तो W के यहां two cases possible है W attend करेगा 11 April को यहां फिर 11 September को यहां तक clear है only three people have to attend a wedding between W and Y W and Y के between यहां पर थी person होंगे attend करेंगे wedding इस्टे ब्लू का कोड़िंग चेक करते है downward में 1, 2, 3 3 person gap होगे Y के लिए place नहीं बचे हमें upward में चेक करना पड़ेगा 1, 2, 3 Y की position आगे फिर यहां पर इस्टे ब्लू का कोड़िंग चेक करें upward में 2% gap है हमें 3% अचेहे upward में possible नहीं है downward में चेक करते है 1, 2, 3 Y की position आगे फिर यहां पर Y के यहां 2 cases possible है C and Y have to attend a wedding neither on the same date nor in the same month C does not have to attend a wedding in April C attend नहीं करेगा wedding in April में भी question में given है कि Y और C same month में या same date को attend नहीं करेंगे Y करें 11 को इसका मतलए C करेंगा 24 को ना तो January में करेंगा ना दिसंबर में करेंगा remaining month रहे गए है April and September April नहीं वह वैसे नहीं करेंगा में question में given है remaining रहे गए 24 September that means C करेंगा 24 September को only two people have to attend a wedding between C and F between two person attend करेंगे wedding C यहाँ पर download में case देखते है one two two percent gap हो गया F के लिए यहाँ पर place नहीं बचाए हमें वर्ट में चेक करना पड़ेगा one two two percent gap हो गया that means यहाँ पर फिर F यहाँ से हम W को remove कर देते हैं ठीक है अब हमें पता है W and Y के between three person gap होना चीए one two three three percent gap है यहाँ पर Y की position correct है तो हम यहाँ से Y को remove कर देते हैं X and F have to attend a wedding on the same day F attend करें 11 April को इसका मतलब X भी 11 कोई करेंगा पस मन्त यहाँ पर change हो जाएगा अब यहाँ पर January की 11 को यहाँ पर Y कर रहा है September में W कर रहा है and December का मन्त यहाँ पर remaining है that means X करेंगा 11 देसेंबर को D has to attend a wedding on one of the day before X X से पहले यहाँ पर D attend करेंगा wedding तो D की position है यहाँ पर भी हो सकती है and D की position यहाँ पर भी हो सकती है next is only one person has to attend a wedding between D and E D and E के between यहाँ पर one person होगा attend करेंगा wedding हैं अगर हमन्हें छो जाहां पर डुदे लिए के भूफूशन हो दोकी फ्याइब टॉ सिस्पूर सबुसिवल है लिस दन फूर पीपल हैं थैन इंड कि खूक्छनी धें लिजब से लेक्टीनन तों कि नहीं हैं ठオ pressi को रिमूब कर देते हैं इसका मतले एकी बोजी से यहां पर करेक्ट है तो यहां से हम डी गोडि मुपर देते हैं अब यहां पर हम देखे इस एक कोडिंग 1 2 3 से परसगा पर हो गया एंड यहां पर होगा फिर जैट लेस्टन 4 है हमने सब को रेंज कर लिया पूर्शन देखते हैं यहां पर कपर टेंड करता है एक्स कर रहा है टेंड वेडिंग को 11 दिसेंबर को ना ऑप्शन चेक करते हैं ऑप्शन 4 इस करेक्ट 11 दिसेंबर थैंक्यू अज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चारसो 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 पर